नमस्कार, स्वागत है आपका प्रोफ़ेशनल एस्ट्रोलॉजी पर। मैं यश राज तिवारी आज आप सभी के समक्ष उपस्थित हुआ हूं मई 2024 के मासिक राशिफल को लेकर। इस राशिफल के कार्यक्रम में हम चर्चा करने को जा रहे हैं कि आपका ये माह मई 2024 का कैसा जाने वाला है, क्या लाभ और क्या हानि ग्रहों के गोचर प्रभाव के चलते आपको इस मंथ में देखने को मिलने वाली है। साथ ही साथ क्या उपाय आपको करने चाहिए जिससे आप अपने इस मंथ को और श्रेष्ठ बना सकें, इस विषय में भी चर्चा इस वीडियो के अंत में की गई है। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा ताकि आप अपने लग्न, अपने राशि के अनुसार अपने उपायों को जान सकें। जैसा कि आप सभी दर्शक जानते हैं कि जो राशिफल का कार्यक्रम होता है वो ग्रहों के गोचर पर आधारित होता है और गोचर निर्भर करता है आपकी जन्म कुंडली की प्लेनेटरी पोजीशन पर। यदि आपकी जन्म कुंडली की प्लेनेटरी पोजीशंस अच्छी चल रही हैं, दशाएं इत्यादि वर्तमान समय में अच्छी चल रही हैं, तो जो गोचर का प्रभाव मैं आपको शुभ बता रहा हूं, जो राशिफल का प्रभाव मैं आपको शुभ बता रहा हूं, वो शुभ प्रभाव बढ़ चढ़ करके प्राप्त होगा और जो मैं अशुभ चीजें बता रहा हूं उनके बुरे प्रभावों में कमी आएगी। और यदि आपके जन्म कुंडली की प्लेनेटरी पोजीशंस अच्छी नहीं चल रही हैं तो जो मैं चीजें शुभ बता रहा हूं उनके शुभत्व में कमी आएगी और जो मैं चीजें अशुभ बता रहा हूं उनके अशुभत्व में वृद्धि होती हुई आपको देखने में मिल जाएगी। तो यदि आप अपनी जन्म कुंडली का अध्ययन कराना चाहते हैं तो आप इस वीडियो पर फ्लैश हो रहे नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप के माध्यम से संपर्क करके अपनी जन्म कुंडली का पर्सनल अपॉइंटमेंट बुक करके अध्ययन करा सकते हैं। साथ ही साथ ये जो राशिफल का कार्यक्रम मैं बताने जा रहा हूं आपको, ये आपकी चंद्र राशि पर आधारित है, यानी कि आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हुए हैं वही आपकी चंद्र राशि है, उसी के आधार पर आप इस राशिफल को देखिए। यदि आप अपनी चंद्र राशि के विषय में नहीं जानते हैं तो स्क्रीन पर जो चार्ट दिख रहा है उस चार्ट के अनुसार आप अपनी नाम राशि के अकॉर्डिंग भी इस राशिफल को देख सकते हैं। अब मैं आपको बता देता हूं कि मई मंथ में किन ग्रहों का गोचर परिवर्तन होने जा रहा है। तो सबसे पहले देवगुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन जो कि 1 मई 2024 को ही होने वाला है, जिसका कि हमने 12 लग्न एवं 12 राशियों के जातकों के लिए पृथक पृथक वीडियो बना करके इस चैनल पर अपलोड कर चुके हैं। तो आप जाकर के उन वीडियोस को चेक कर लीजिएगा। इस चैनल पर जो राशिफल का प्लेलिस्ट है उसमें आपको देवगुरु बृहस्पति के राशि परिवर्तन से संबंधित सभी लग्न एवं सभी राशि के जातकों के लिए फलादेश एवं उपाय देखने में मिल जाएंगे। बुध का गोचर परिवर्तन होने वाला है 10 मई को। ये मीन राशि को छोड़कर के मेष राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं। सूर्य का गोचर परिवर्तन होगा फोर्टीन्थ ऑफ मई को। सूर्य फोर्टीन्थ मई को मेष राशि को छोड़कर के वृषभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। साथ ही साथ शुक्र का परिवर्तन 19 मई को वृषभ राशि में होने जा रहा है, यानी कि वृषभ राशि में इस मंथ में तीन ग्रहों की युति बन जाएगी, जिसमें गुरु भी होंगे, शुक्र भी होंगे और सूर्य भी होने जा रहे हैं। इन्हीं गोचर के आधार पर आपका ये राशिफल होने जा रहा है। साथ ही साथ यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यदि इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करें ताकि और भी लोगों का लाभ हो और उसका माध्यम आप बने।
आइए अब हम चर्चा प्रारंभ करते हैं मिथुन राशि के जातकों के लिए मई 2024 कैसा होने वाला है। मिथुन राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो राशिपति बनते हैं बुध, ये दशम भाव में गोचर कर रहे हैं अपनी नीच राशि में राहु के साथ में, और 10 मई को राशि परिवर्तन करके लाभ स्थान में चले जाएंगे। तो जब तक ये 10 मई तक टेंथ हाउस में गोचर कर रहे हैं, आपके करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से तो अच्छा है, आपको आपके करियर में ग्रोथ ही मिलती हुई दिखाई दे रही है, परंतु आपके बॉस के साथ में आपके रिलेशंस खराब हो सकते हैं और आपके पिता के साथ में भी आपके संबंध खराब होते हुए दिखाई दे रहे हैं। फलतः आपको अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना चाहिए। यदि आपके बॉस आपसे कुछ कहते हैं तो आपको उनकी बात को मानना चाहिए। 10 मई के बाद में जो रिलेशंस हैं ये अपने आप सुधरते हुए आपको देखने में मिल जाएंगे। बाकी हाँ, आपको टेंथ मई तक आपके बॉस के साथ में जो संबंध खराब हो रहे हैं उन संबंधों को सुधारने का प्रयास करना चाहिए। पिता के स्वास्थ्य में यदि कुछ परेशानी है तो पिता को जाकर के डॉक्टर से मिलवा दीजिएगा। साथ ही साथ पिता की भावनाओं का सम्मान करिए और पिता का अनादर करने से आपको बचना चाहिए। फिर जैसे ही टेंथ मई के बाद में बुध राशि परिवर्तन करके इलेवेंथ हाउस में जाएंगे तो लग्नेश और सुखेश का ग्यारहवें भाव में गोचर होना ये कहीं ना कहीं आपके व्यक्तित्व में धन को कमाने की चाहत को बढ़ा देगा। सूर्य का गोचर वैसे इलेवेंथ हाउस में हो रहा है तो आपके पास अच्छा धनागमन होता हुआ तो दिखाई दे ही रहा है, जिस विषय में मैंने आपको पिछले मंथ राशिफल में बताया था। अब जैसे ही बुध राशि परिवर्तन करके मेष में जाएंगे टेंथ मई के बाद में, आपको आपके सोर्सेज ऑफ इनकम को ये और बढ़ा देंगे। धन कमाने के पीछे आपका मन लगेगा और धन कमाने में ही आप अपनी पूरी ऊर्जा को व्यय करने वाले हैं। फलस्वरूप इनकम के पॉइंट ऑफ व्यू से मिथुन राशि के जातकों के लिए मई 2024 का मंथ अच्छा जाता हुआ दिखाई दे रहा है। सुख भाव का स्वामी भी ग्यारहवें भाव में जा रहा है तो भूमि, भवन या वाहन से संबंधित किसी भी तरह का काम यदि आपका रुका हुआ था तो उस कार्य में भी गति आते हुई दिखाई दे रही है टेंथ ऑफ मई 2024 के बाद में मिथुन राशि के जातकों के लिए। स्वास्थ्य के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूर थोड़ी सी परेशानी है। क्या होगा कि आप इतना ज्यादा व्यस्त हो जाएंगे धन कमाने में कि आप अपने स्वास्थ्य को नजरअंदाज कर देंगे, जिसके चलते आपको त्वचा से संबंधित परेशानी, सरदर्द इत्यादि की शिकायत, पेट जन्य रोग, पेट से संबंधित परेशानियां देखने में मिलेंगी। तो आपको पैसा तो कमाना है परंतु धन कमाना है, अपने काम में भी ध्यान देना है, लेकिन आपको अपने स्वास्थ्य पर ध्यान रखने की भी आवश्यकता है। नहीं तो यदि स्वास्थ्य खराब होता तो स्वास्थ्य पर आपका अच्छा खासा व्यय होता हुआ दिखाई दे रहा है। फलतः आपको धन कमाने के साथ साथ अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखने की आवश्यकता है। शिक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो शुक्र पंचम भाव के स्वामी होकर ग्यारहवें भाव में गोचर कर रहे हैं, पंचम भाव को देख रहे हैं। ओवरऑल शिक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से मिथुन राशि के जातकों के लिए मई 2024 का मंथ अच्छा है। कंसल्टेशन में भी कहीं कोई परेशानी नहीं दिखाई दे रही है। ओवरऑल शिक्षा के दृष्टिकोण से अच्छा समय है। रिजल्ट वगैरह आने वाले हैं तो वो आपके फेवर में आते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब शुक्र का राशि परिवर्तन होगा नाइनटीन्थ मई को और ये बारहवें भाव में जाकर के स्वग्रही होकर के गोचर करना प्रारंभ कर देंगे। मिथुन राशि के जातकों के लिए योगकारक ग्रह होते हैं शुक्र, बारहवें भाव में जाएंगे, पढ़ाई में तो मन नहीं लगेगा, घूमने फिरने में, अपने शौक की पूर्ति करने में आपका मन लगेगा, तो वो कहीं ना कहीं अच्छा है। सही ही जगह पर आपके व्यय हो रहे हैं क्योंकि गुरु बारहवें भाव में गोचर कर रहा है तो व्यय होगा आपके सुख सुविधाओं पर होगा, आपके परिवार वालों की सुख सुविधाओं पर होगा, तो ओवरऑल ठीक है। व्यय को लेकर के चिंता करने की आवश्यकता मिथुन राशि के जातकों को इस मंथ में नहीं दिखाई देती, तो अच्छा माना जाएगा इसको, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
सूर्य का जरूर जो राशि परिवर्तन होगा वो फोर्टीन्थ मई तक तो ठीक है। फोर्टीन्थ मई के बाद में सूर्य बारहवें भाव में जाएंगे, आपके पिता के स्वास्थ्य में परेशानियों को उत्पन्न कर सकते हैं, आपको आंखों से संबंधित परेशानियां देखने में मिल सकती हैं, बुखार इत्यादि की शिकायत हो सकती है, बदन में, जोड़ों में, हड्डियों में दर्द की शिकायत आपको देखने में मिल सकती है। इसके लिए मैं कुछ उपाय आपको बता दूंगा। पिता का सम्मान करिए, फिर से वही कहूंगा, सूर्य भगवान की आराधना करना आपके लिए अत्यंत आवश्यक होगा। और गुरु का जो गोचर है बारहवें भाव में होने जा रहा है, इसके विषय पर हमारा बृहत वीडियो ऑलरेडी बन चुका है, तो जाकर के आप राशिफल के प्लेलिस्ट में चेक कर लीजिएगा। दाम्पत्य जीवन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो शुक्र जब बारहवें भाव में जाएंगे तो अपने जीवन साथी के साथ में आप कहीं घूमने को जाएं तो मैरिड लाइफ को ओवरऑल अच्छा माना जाएगा। परंतु हाँ, यदि आप घर पर ही रहते हैं अपने जीवन साथी के साथ में तो उनकी भावनाओं का सम्मान करिएगा, नहीं तो जीवन साथी के क्रोध का शिकार आपको मई 2024 के मंथ में, स्पेशली नाइनटीन्थ मई के बाद में होना पड़ सकता है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। बाकी इनकम के पॉइंट ऑफ व्यू से और करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए अच्छा है। व्यापारिक दृष्टिकोण से भी ये मंथ अच्छा ही जाता हुआ दिखाई दे रहा है। स्वास्थ्य का थोड़ा ध्यान रखिए, पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, गलत व्यय से आपको बचना है। इन तीन सावधानियों को यदि आप बरतते हैं तो ओवरऑल मई 2024 का मंथ आपके लिए अच्छा जाता हुआ दिखाई देता है। कुछ उपाय हैं जो कि मैं आपको बता देता हूं जिससे बुरे प्रभावों में कमी आए, जैसे कि सूर्य भगवान का मंत्र ओम घणी सूर्याय नमः, इस मंत्र का नित्य रविवार से प्रारंभ करके एक माला जाप किया करिए। और जो चार रविवार इस मंथ में पड़ने वाले हैं, इन चारों रविवार का आपको व्रत करना चाहिए। रविवार के दिन नमक का त्याग करना चाहिए। इन उपायों को यदि आप करते हैं तो आप देखेंगे कि आपको जो मैंने परेशानियां बताई हैं उन परेशानियों में काफी हद तक कमी आएगी और जो शुभ प्रभाव मैंने बताए वो शुभ प्रभाव बढ़ चढ़ करके आपको प्राप्त होंगे। तो प्रिय दर्शकों, ये था मिथुन राशि के जातकों के लिए मई 2024 का राशिफल। आशा करता हूं कि मिथुन राशि के जातक मेरे द्वारा बताए गए इस राशिफल के कार्यक्रम से संतुष्ट होंगे। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यदि इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करें ताकि और भी लोगों का लाभ हो और उसका माध्यम आप बने। आज के इस राशिफल के कार्यक्रम में बस इतना ही रखते हैं। नमस्कार।